दोस्तों, 11 जुलाई 11 जुलाई वो डेट है जिस दिन पूरी दुनिया के लोग मिलजुल कर World Population day यानी विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं। दोस्तों, विश्व जनसंख्या दिवस मनाने का एक बहुत ही बड़ा कारण और हमारा एक बहुत बड़ा उद्देश्य है। दोस्तों, जनसंख्या इतनी तेज़ी से हमारे देश में और पूरी पृथ्वी पर बढ़ती चली जा रही है, जिसके कारण लोगों को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। और इसी सब कारणों की वजह से लोगों को जागरूक करने के लिए और लोगों को अलर्ट करने के लिए World Population day हर 11 जुलाई को पूरे विश्व भर में मनाया जाता है। और इसके मनाने का सबसे बड़ा कारण ये है कि इससे लोगों के अंदर जागरूकता पैदा हो और लोग पॉपुलेशन बढ़ने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं और क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं, इसके बारे में जान सकें। दोस्तों, धरती पर प्रत्येक स्त्री की यह चाहत होती है कि वो भी माँ बन सके और वो भी अपनी संतान को पैदा कर सके, और इस वजह से हर माँ इस संतान सुख को पाने के लिए गर्भवती होती है और बच्चे पैदा करती है। लेकिन इन्हीं सब की वजह से जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है और इसका अगर ध्यान न रखा जाए कि कितने बच्चे हों और इन बच्चों को ज़्यादा पैदा करने से हमारे परिवार और हमारे समाज, हमारे देश पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अगर ये बातें लोगों को अगर समझ में आ जाए तो शायद World Population day मनाने की कोई ज़रूरत ही न पड़े। क्योंकि लोग अगर पहले से जागरूक हों और इन सब के बारे में केयर करते रहें तो पॉपुलेशन जितनी तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है उतनी तेज़ी से शायद न बढ़ पाए और हमें किसी भी दिक्कतों का सामना न करना पड़े। लेकिन आम जीवन में ये देखा गया है कि लोग इन सब बातों की परवाह नहीं करते हैं, जिसके कारण से पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कुछ स्पेशल फैक्ट्स। दोस्तों, पूरे विश्व में 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार विश्व की जनसंख्या लगभग 7 अरब थी। 2022 के अंत में विश्व की जनसंख्या लगभग 8 अरब होने की संभावना है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की विश्व जनसंख्या रिपोर्ट 2022 के अनुसार विश्व की जनसंख्या 2050 तक 2020 की तुलना में 30% अधिक हो जाएगी। जनसंख्या में प्रतिवर्ष करीब 8.3 करोड़ यानी 1.1% की वृद्धि हो रही है। इसी तरह यदि आंकड़ों की बात की जाए तो भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या 121 करोड़ थी। संयुक्त राष्ट्र के 2022 के आंकड़ों के अनुसार भारत की आबादी इस समय लगभग 138 करोड़ पहुंच गई है।
इसी तरह यदि जनसंख्या बढ़ती रहे तो 2022 के अंत तक भारत की जनसंख्या लगभग 140 करोड़ पहुँच सकती है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इस जनसंख्या वृद्धि के क्या-क्या कारण होते हैं और किन कारणों की वजह से पूरे विश्व की और भारत की जनसंख्या बहुत ही तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। तो चलिए जानते हैं जनसंख्या वृद्धि के कारण। दोस्तों, जनसंख्या वृद्धि का सबसे मुख्य और प्रमुख कारण है अशिक्षा। लोग जनसंख्या वृद्धि के क्या दुष्परिणाम हैं और जनसंख्या वृद्धि को हम कैसे कम कर सकते हैं, परिवार को कैसे नियोजित कर सकते हैं, इन सब के बारे में लोगों को पता ही नहीं है और इस वजह से विश्व की जनसंख्या बहुत ही तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। इसी तरह से एक दूसरा प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि का और वो है मृत्यु दर में कमी। दोस्तों, आजकल लोगों को यदि कोई भी बीमारी हो जाती है तो वो तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं और अपना प्रॉपर इलाज कराते हैं। डॉक्टर उनका सही से इलाज कर देता है और वो उस बीमारी से बच जाते हैं, जिसके कारण से उनकी मृत्यु नहीं हो पाती है और इस वजह से मृत्यु दर में कमी होती चली जा रही है और इस वजह से पूरे विश्व की जनसंख्या बहुत ही तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। दोस्तों, मृत्यु दर में कमी होना एक जनसंख्या वृद्धि का प्रमुख कारण है, क्योंकि मृत्यु दर में जब कमी आती चली जाएगी, मरने वालों की संख्या घट जाएगी तो जनसंख्या बढ़ती चली जाएगी। इसी प्रकार तीसरा प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि का और वो है जन्म दर में वृद्धि। दोस्तों, बच्चों की जनसंख्या पैदा लेने वाली बहुत ही तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है और इस वजह से जनसंख्या बहुत ही तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। इसी प्रकार से एक चौथा प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि का और वो है सामाजिक मान्यताएँ एवं रीति रिवाज। दोस्तों, हमारे समाज में ऐसी मान्यताएँ हैं कि लड़का होना ही एक परिवार को बढ़ाने का काम करता है और यदि किसी भी माँ बाप के यदि लड़का नहीं होगा तो उसको शायद मोक्ष की प्राप्ति न हो पाए और उसको अंतिम संस्कार करते समय उसका अंतिम संस्कार कौन करेगा। और भी तमाम तरह की सामाजिक रीति रिवाज और मान्यताएँ हैं। इस वजह से लड़कियों को लोग पैदा नहीं करना चाहते हैं और यदि कई सारी लड़कियाँ पैदा होती चली जाएँ तब भी लोग लड़कों के इंतज़ार में जनसंख्या वृद्धि को बढ़ाने का काम करते रहते हैं। इसी तरह से एक और प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि का और वो है गरीबी। दोस्तों, गरीब आदमी अक्सर ये सोचता है कि यदि उसके ज़्यादा बच्चे पैदा हो जाएँ तो उसकी आमदनी बढ़ जाएगी और जिस कारण से उसकी गरीबी शायद दूर हो जाए और इसी की चाहत में वो बहुत सारी संतानों को पैदा करता चला जाता है और इस वजह से जनसंख्या वृद्धि बढ़ती चली जा रही है। तो जनसंख्या वृद्धि के बढ़ने का एक प्रमुख कारण गरीबी भी है।
इसी तरह से जनसंख्या बढ़ने का एक और प्रमुख कारण है कम उम्र में लैंगिक परिपक्वता। दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि आजकल के बच्चे बहुत ही कम उम्र में सेक्सुअली मैच्योर हो जा रहे हैं, जिसके कारण से जनसंख्या वृद्धि बढ़ती चली जा रही है। दोस्तों, सेक्सुअली मैच्योर होने का एक प्रमुख कारण है हमारा खान पान और लाइफ स्टाइल। हम लोग ऐसा ऐसा खाना आजकल खाते चले जा रहे हैं, जिसके कारण से बच्चों में बहुत ही कम समय में सेक्सुअल मैच्योरिटी आ जा रही है और जिस कारण से जनसंख्या बढ़ रही है। जनसंख्या बढ़ने का एक और प्रमुख कारण है और वो कारण है कम उम्र में विवाह। दोस्तों, यदि मनुष्यों की कम उम्र में विवाह कर दिया जाए तो उतने ही कम उम्र में उनकी संतानें भी पैदा होती चली जाएंगी और इस वजह से बहुत ही तेज़ी से जनसंख्या बढ़ती चली जाएगी। तो कम उम्र में विवाह होना भी जनसंख्या बढ़ाने का एक प्रमुख कारण है। आजकल की सरकार नियम और कानून बना करके शादी की उम्र को बढ़ा रही है, जिस कारण से कम उम्र में विवाह न हो पाए और जनसंख्या न बढ़ पाए। चलिए अब जानते हैं बढ़ती हुई जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याएं। इसमें हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि यदि जनसंख्या इसी तेज़ी से, इसी रफ्तार से बढ़ती चली जाए तो आगे आने वाले समय में हमें किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, जनसंख्या बढ़ने का एक प्रमुख समस्या ये उत्पन्न होगा और वो है बेरोजगारी। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार साल 2022 के अंत तक दुनिया भर में बेरोजगारों की संख्या 20.7 करोड़ पहुंचने की संभावना है। 2019 में यह आंकड़ा 18.6 करोड़ था। वर्ष 2022 में वैश्विक स्तर पर बेरोजगारी दर 5.9 परसेंट हो जाएगी। वर्ष 2023 में वैश्विक स्तर पर बेरोजगारी की दर लगभग 5.7 परसेंट पहुँच सकती है। दोस्तों, इसी रफ्तार से यदि जनसंख्या बढ़ती चली जाए तो आगे आने वाले समय में अधिकांश लोगों को बेरोजगारी की समस्या झेलनी पड़ेगी और उनको किसी भी प्रकार का रोज़गार नहीं मिलेगा, जिस वजह से उनका परिवार और उनकी परिवार की माली हालत बहुत ही ख़राब होती चली जाएगी। तो बेरोजगारी एक प्रमुख समस्या उत्पन्न हो जाएगी। इसी प्रकार एक दूसरी समस्या उत्पन्न होगी और वो होगी शिक्षा की। संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार 22 करोड़ बच्चों में से 7 करोड़ बयासी लाख बच्चे 2022 में स्कूली सुविधा से वंचित हैं। इसी तरह से भारत में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने बताया था कि वर्ष 2021 में भारत में 15 करोड़ बच्चे स्कूली शिक्षा से वंचित हैं और इसी प्रकार यदि स्कूली शिक्षा से वंचित रहते चले जाएं तो सारे के सारे बच्चों में अशिक्षा उत्पन्न होती चली जाएगी। यदि हमको बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी है तो इसके लिए हमें परिवार नियोजन करके जनसंख्या को कम करने की कोशिश करनी पड़ेगी।
इसी तरह एक और समस्या उत्पन्न होगी और वो है खाद्य असुरक्षा, यानी भोजन की कमी। रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में दुनिया भर में दो अरब तीस करोड़ लोग खाद्य सुरक्षा का सामना कर रहे हैं। भारत में बयासी करोड़ लोग भूख से पीड़ित थे और इसी वजह से अगर जनसंख्या बढ़ती चली जाए तो आगे आने वाले समय में लोगों को खाने की कमी हो जाएगी और इस वजह से उनको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसी तरह से जनसंख्या में तेज़ी से वृद्धि होने से एक और समस्या का सामना हम लोगों को करना पड़ रहा है और भविष्य में करना भी पड़ेगा, जिसका नाम है ट्रैफिक की समस्या। दोस्तों, जितनी तेज़ी से जनसंख्या बढ़ती चली जा रही है, उतनी ही तेज़ी से सड़कों पर लोगों का आना जाना और गाड़ियों की संख्या बढ़ती चली जा रही है, जिस कारण से जगह जगह रोड पर ट्रैफिक की समस्या उत्पन्न होती चली जा रही है और यह जनसंख्या बढ़ने का एक प्रमुख समस्या है। इसी तरह से जनसंख्या वृद्धि से एक और समस्या उत्पन्न हो रही है और वो है प्रदूषण की समस्या। पेड़ों की कटाई से दोस्तों, हमको पता है कि पेड़ों की हमारे जीवन में और सभी जीव जंतुओं के जीवन में कितनी इम्पोर्टेंस है और जनसंख्या बढ़ने के कारण हमें रहने की, खेती की ज़मीन और भी तमाम तरह की सुख सुविधाओं के लिए इन पेड़ों की कटाई हम लोग दिन प्रतिदिन करते चले जा रहे हैं और इस वजह से जब पेड़ों की संख्या घटती चली जा रही है तो आगे आने वाले समय में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, जिसमें से एक प्रमुख समस्या है प्रदूषण की। दोस्तों, प्रदूषण हमारे समाज में और हमारी इस पृथ्वी पर एक ऐसी समस्या है जिससे हम लोग हमेशा से पीड़ित होते चले जा रहे हैं और आगे आने वाले समय में तो हमें और भी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, जितनी तेज़ी से फैक्ट्री, गाड़ियाँ इस समाज में और इस धरती पर उत्पन्न हो रही हैं, इतनी ही तेज़ी से पूरे विश्व में प्रदूषण की समस्या जन्म लेती चली जा रही है और ये प्रदूषण इसी प्रकार यदि फैलता चला जाए तो आगे आने वाले समय में पीने के पानी की समस्या के साथ साथ सांस लेने की भी समस्या हमें उत्पन्न हो जाएगी और हमें शुद्ध ऑक्सीजन भी नहीं मिल पाएगा कि हम शुद्ध हवा में सांस भी ले पाएँ और हमको पीने के पानी यानी शुद्ध पीने के पानी की भी कमी होती चली जाएगी। दोस्तों, जनसंख्या बढ़ने का और इसकी वृद्धि से एक और समस्या उत्पन्न हो रही है और वो है ग्लोबल वार्मिंग की। दोस्तों, ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ होता है कि जैसे जैसे हमारे वातावरण में प्रदूषण की मात्रा बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे हमारे अर्थ का जो औसत तापमान है, हमारी पृथ्वी का जो सामान्य तापमान है, उसमें दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी होती चली जा रही है और इस वजह से पृथ्वी का तापमान प्रतिदिन बढ़ता चला जा रहा है। और इससे एक प्रमुख समस्या ये उत्पन्न हो रही है कि जितने भी ग्लेशियर्स हमारे पृथ्वी पर उपस्थित हैं, वो सब धीरे धीरे मेल्ट होकर के और समुद्र के पानी में मिलते चले जा रहे हैं, जिस कारण से समुद्र के जल का स्तर बढ़ता चला जा रहा है और जिसके कारण से हमें बाढ़ की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। और यही अगर कंडीशन रही तो आगे आने वाले समय में कई सारे देश और शहर पूरी तरह से जलमग्न हो जाएँगे और पूरी तरह से धरती के कुछ शहर पानी में डूब जाएँगे। और इस ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने से या ग्लेशियर के पिघलने से बर्फ़ पे रहने वाले या ठंडे प्रदेशों में रहने वाले जीव जंतुओं पर भी बहुत ही ज़्यादा हानिकारक प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि उनको रहने के लिए पर्याप्त आवास नहीं मिल पा रहा है और उनको अपनी जान भी जोखिम में डालनी पड़ रही है। ये एक प्रमुख समस्या है जनसंख्या बढ़ने का। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को बनाने का प्रमुख उद्देश्य यही था कि हम सभी लोग इस बढ़ती हुई जनसंख्या के दुष्परिणाम क्या होंगे इसको जानें और इससे क्या समस्याएँ उत्पन्न होंगी इसको जानें। और इन सब परिणाम को जानने के बाद हम जनसंख्या को बढ़ने से रोकने की जितनी भी कोशिश हो सके करें, जिससे हमारी आगे आने वाली पीढ़ियाँ हमें याद कर पाएँ और उनको कोई भी समस्या का सामना न करना पड़े। दोस्तों, हम मनुष्यों का ही ये कर्तव्य है कि इस पृथ्वी को बचाने के लिए हम जनसंख्या में नियंत्रण करें। दोस्तों, हमारा देश भारत पूरी दुनिया में जनसंख्या में दूसरे नंबर पर है और पहले नंबर पर चीन है। लेकिन यदि यही कंडीशन हमारे देश में चलती रहे और जनसंख्या तेज़ी से बढ़ती रहे तो आगे आने वाले समय में हम लोग चीन से भी आगे निकल जाएँगे और पूरी दुनिया में भारत एक ऐसा देश बन जाएगा जिसकी जनसंख्या पूरी देश से सबसे ज़्यादा होगी। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में जो भी जानकारी दी गई है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और भविष्य में आप अपने परिवार को कंट्रोल करने का काम करेंगे, जिसके कारण से जनसंख्या में इतनी तेज़ी से जो बढ़ोतरी हो रही है वो ना हो और आगे आने वाले समय में हमें किसी भी दिक्कतों का सामना न करना पड़े। दोस्तों, हमारा कर्तव्य है कि हम अब इस पृथ्वी को बचाने के लिए हर संभव प्रयास करें और जनसंख्या में कंट्रोल करने का काम करें। दोस्तों, तो इसी वजह से 11 जुलाई के दिन लोगों को जागरूक करने के लिए ही इस World Population day को मनाया जाता है, जिससे लोग जान सकें और समझ सकें कि जनसंख्या कितना खतरनाक है और जनसंख्या वृद्धि के बहुत ही सारे हानिकारक दुष्परिणाम हम मनुष्यों को और सभी जीवों को भुगतना पड़ेगा। उम्मीद है आपको आज का यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।